Hello everyone, I am priyankagaurr, welcome back to my channel Learning With Pace. अभी हम लोग बात करेंगे cholas के बारे में, ठीक है। तो यहां पर आपको दिख रहे हैं ये cholas, तो जितना भी रेड शेडेड पार्ट यहां दिखाया है ये सारा का सारा पार्ट cholas के अंडर में था एक टाइम पर। एंड ऐसा कहा जाता है कि cholas ने जो है अपनी टेरिटरी को इतना एक्सपेंड कर दिया था कि इंडोनेशियन श्रीलंका के पार्ट भी cholas के अंडर में थे, ठीक है। अब cholas पावर में कैसे आते हैं, क्या कुछ एक हिस्ट्री हम जान लेते हैं। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा पोस्ट गुप्ता पीरियड में। ये पार्ट आपका सिक्स्थ क्लास की हिस्ट्री में है, ठीक है, तो मैं वहां से रिलेट करके आपको समझा रही हूं। तो पोस्ट गुप्ता पीरियड में आप क्या देखते हो कि भाई यहां कौन थे? चालुक्याज, एंड यहां कौन थे? पल्लवाज। अब चालुक्याज, पल्लवाज, इनके अंडर में बहुत सारे समंताज थे। एंड हमने ये जाना इस चैप्टर में कि समंताज ने अपने आप को राजा से इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया था एंड खुद का किंगडम स्टैब्लिश कर दिया था। तो चालू, चालुक्याज के अंडर में भी बहुत सारे समंताज थे, पल्लवाज के अंडर में भी बहुत सारे समंताज थे। तो चालुक्याज के जो समंताज थे उनमें से एक थे राष्ट्रकूटाज। राष्ट्रकूटाज ने चालुक्याज को हराया, ठीक है। एंड cholas जो थे वो पल्लवाज के सबॉर्डिनेट या ये कह लो सामंताज थे, cholas ने पल्लवाज को हराया। ओके, तो आप पोस्ट गुप्ता एम्पायर में तो ये देखते हो कि यहां पर चालुक्याज है, यहां पर पल्लवाज है। जैसे ही आप 750 के टाइम पीरियड में आते हो तो आप देखते हो कि चालुक्याज को किसने हटाया? राष्ट्रकूटाज ने। एंड पल्लवाज को किसने हटाया? cholas ने। तो ये चीज आपको ये बैकग्राउंड ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहां पर बात करते हैं फ्रॉम उरयूर टू थंजावुर। इसमें हम ये देखेंगे कि cholas किस तरीके से पावर में आए थे, ठीक है। A minor chiefly family known as Muttaraiyar held power in Kaveri Delta. देखो कावेरी डेल्टा पर, कावेरी डेल्टा मैं दिखा देती हूं, ये वाला पार्ट देखो, ये कावेरी डेल्टा है, ठीक है। तो कावेरी डेल्टा जो है इसकी ये आगे देखो ट्रिब्यूटरीज हैं एंड इसका जो, अ, you know ये नदी जो है ये बहुत सारी जगहों में फिर बट जाती है, ओके, फिर बाद में जाकर ये बे ऑफ बंगाल में गिरती है। तो कावेरी डेल्टा जो है इस पर पावर थी किसकी? मुट्टरियार की। मुट्टरियार एक माइनर सी चीफली फैमिली थी। They were subordinate to Pallava king of Kanchipuram. Muttaraiyar जो है वो पल्लवा किंग ऑफ कांचीपुरम के सबॉर्डिनेट थे एंड इनको हम समंताज भी कह सकते हैं, ठीक है।
अब दूसरी तरफ विजालया की अगर हम बात करें, विजालया कहाँ से थे? उरैयूर से, ठीक है। तो यहाँ पर उरैयूर भी देख लो, ये रहा उरैयूर, ये भी कावेरी डेल्टा पर था उरैयूर। उरैयूर में एक चोला थी, एक चोला फैमिली, चीफली फैमिली थी ये भी। यहां से थे विजालया। विजालया ने क्या करा कि मुटरियार को mid of the ninth century में हरा दिया एंड उसका जो कावेरी डेल्टा वाला पार्ट था उसको अपने अंडर कैप्चर कर लिया। एंड वहां पर विजालया ने थंजावुर का, अ, you know पूरा एक टाउन स्टैब्लिश किया एंड अपनी एक कुल देवी का टेम्पल बनवाया। इनकी कुल देवी का नाम या इनकी जो गॉडेस है जिनको ये पूजा करते थे उनका नाम है निशुंभ सुद्धिनी, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर क्या-क्या ध्यान रखना है, अब मैं इसको थोड़ा सा फ्लो चार्ट के थ्रू समझाती हूँ ता-, ताकि आपको चीजें समझ में आ जाएं। देखो पल्लवाज के अंडर में बहुत सारे समंताज थे, गॉट माय पॉइंट, बहुत सारे समंताज थे जिनमें से एक थे मुटरियार, ठीक है। मुटरियार का जो पावर था वो कावेरी डेल्टा पर था, ओके। एंड दूसरी तरफ अगर हम उरैयूर की बात करें तो उरैयूर में विजयालया थे, ठीक है। मैं यहां पर विजयालया लिख देती हूँ, ठीक है। अब ये विजयालया भी क्या थे, ये पल्लवाज के अंडर में थे, मुटरियार भी पल्लवाज के अंडर में थे। तो विजयालया ने पहले क्या करा, इसने ना कावेरी डेल्टा को अपने कैप्चर में करा मुटरियार को हराकर, ठीक है। कावेरी डेल्टा को कैप्चर करा तो उस एरिया पर इसने थंजावुर टाउन को स्टैब्लिश कर दिया एंड वहीं पर अपनी गॉडेस का एक टेम्पल भी बनवाया, that, uh, that is known as Nishumbha Suddhini. अब यहां पर देखो, अगर मैं आपको एक सेकेंड दूसरे मैप में दिखाती हूँ, यहाँ पर ये देखो, ये रहा थंजावुर, ये रहा उरैयूर एंड ये रही कावेरी डेल्टा, ठीक है। आई बात समझ में? तो इस तरीके से आपने इसको समझना है। एंड ऐसा कहा जाता है कि भाई जो ये चोला डायनेस्टी के विजालया थे, फिर बाद में इन्होंने पल्लवा के जो राजा थे लास्ट रूलर, उनको भी हरा दिया था। तो पल्लवाज को किसने रिप्लेस किया था भाई? पल्लवाज को रिप्लेस किया था चोलाज ने, ठीक है। The successor of Vijayalaya conquered neighbouring region and kingdom grew in size and power. देखो हुआ ये था कि विजालया के बाद जो सक्सेसर आए, मतलब जो चोलाज के राजा बने, उन्होंने ना चोला के किंगडम को साइज में एंड पावर में बहुत एक्सपैंड कर दिया था। जैसे कि साउथ से पांड्यन एंड नॉर्थ से पल्लवा की टेरिटरी को चोलाज में मिला लिया एंड चोला किंगडम साइज में भी बड़ा हो गया एंड पावर में भी बड़ा हो गया। अब हम बात करेंगे कि भाई कौन-कौन से सक्सेसर थे जो इंपॉर्टेंट थे चोलाज में।
विजालया के बाद इंपॉर्टेंट सक्सेसर में नाम आता है एक तो राजा राजा वन का एंड दूसरा नाम आता है राजेंद्र वन का, ठीक है। तो दोनों के बारे में अभी हम यहाँ पर बात करेंगे, राजा राजा वन एंड राजेंद्र वन। तो राजेंद्र वन जो है ना, ये राजा राजा वन के बेटे थे, ध्यान रखना, राजेंद्र वन राजा राजा वन के बेटे थे। तो सबसे पहले राजा राजा वन के बारे में बात करते हैं। इनको ना चोला रूलर का सबसे पावरफुल रूलर माना जाता था। राजा राजा वन राजा बने थे, किंग बने थे नाइन, नाइन एट फाइव में। इन्होंने अपने एम्पायर को, chola empire को काफी ज्यादा एक्सपेंड करने की कोशिश की थी। इन्होंने अपने टाइम पर एडमिनिस्ट्रेशन को रीऑर्गेनाइज करा, मतलब तरह तरह की पॉलिसीज लेकर आए थे अपने एम्पायर के लिए। एंड फिर इनके जो बेटे थे राजेंद्र वन, उन्होंने भी chola empire को एक्सपैंड करने की कोशिश की एंड इन्होंने अपने पिताजी की दी हुई पॉलिसीज को ही कंटिन्यू किया। बट इन्होंने ना पता है क्या करा, इन्होंने Ganga valley, Sri Lanka and South East Asia की जो कंट्री है ना, वहां पर भी इन्होंने अटैक किया। किसने? राजेंद्र वन ने। एंड वहां पर अटैक इसलिए किया था ताकि ये जो जगह है ना, गंगा वैली हो गया, श्रीलंका हो गया, या फिर वो कंट्रीज जो साउथ ईस्ट एशिया में हैं, उनको अपने अंडर कैप्चर कर सके। तो इसीलिए यहाँ पर रेड भी किया था राजेंद्र वन ने। एंड श्रीलंका एंड इंडोनेशिया का पार्ट तो कहा जाता है कि इसके अंडर में था। अब देखो, आपके माइंड में क्वेश्चन आया होगा कि भाई श्रीलंका या साउथ ईस्ट एशिया में जैसे कि जावा आइलैंड पड़ता है, वहां तक कैसे गए होंगे ये? तो इन्होंने क्या करा था, इन्होंने ना नेवी तैयार की थी, जल सेना इन्होंने तैयार की थी। इन्होंने बड़ी बड़ी बोट बनाई एंड उन बोट लाइक उन बोट के थ्रू अपनी नेवी को इन्होंने भेजा था। तो इन्होंने जल सेना तैयार की थी। तो उस टाइम पर देखो, अगर आप chola empire के बारे में बात करोगे तो chola empire में कुछ जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। देखो, पहले तो आपको ध्यान रखना है थ्री इंपॉर्टेंट किंग के बारे में। हालांकि chola empire के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट किंग रहे हैं, लेकिन उनमें से जो मोस्ट थ्री इंपॉर्टेंट है उनके बारे में बात करेंगे। ऊपर से जो हमें एनसीईआरटी बता रही है हम उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। तो सबसे पहले आपको नाम याद रखना है विजालया के बारे में, दूसरा नाम आपको याद रखना है राजा राजा वन के बारे में, तीसरा नाम आपको याद रखना है रूलर में राजेंद्र वन के बारे में, ठीक है। ये तो आपको किंग के बारे में ध्यान रखना है। इसके अलावा और क्या-क्या आपको ध्यान में रखना है कि भाई chola, अ, एम्पायर के टाइम पीरियड में ना टेम्पल आर्किटेक्चर बहुत ही, अ, मतलब उम्दा किस्म का होता था, बहुत ही मतलब बढ़िया टेम्पल ये बनवाया करते थे। टेम्पल आर्किटेक्ट के लिए, टेम्पल आर्किटेक्चर के लिए तो एक बहुत ज्यादा फेमस थे।
दूसरा आपको ये ध्यान रखना है कि इन्होंने जो है बड़ी-बड़ी नेवी तैयार की, जल सेना तैयार की थी, बड़ी-बड़ी बोट बनाई थी ताकि ये अपने एम्पायर को एक्सपैंड कर सकें एंड अपने एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छे से रन कर सकें। इसके अलावा इन्होंने एग्रीकल्चर में भी नई-नई टेक्निक का यूज किया था। सो, ऐसे बहुत सारे कुछ छोटे-छोटे ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आई बात आपको समझ में कि भाई पहले हमने किसके बारे में बात करी, विजालया के बारे में बात करी, फिर हमने राजा राजा वन के बारे में बात की, ठीक है ना, फिर हमने बात की राजेंद्र वन के बारे में। Okay, splendid temple and bronze sculpture. देखो यहां पर बात होएगी अभी टेम्पल के बारे में, ब्रॉन्ज स्कल्पचर के बारे में, क्योंकि chola empire की अगर हम बात करें ना तो chola empire में हमें टेम्पल आर्किटेक्चर बहुत स्प्लेंडेड किस्म का, बहुत ही उम्दा किस्म का देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर आपने थंजावुर ना देखा हो तो एक बार थंजावुर को देखना, गूगल पर उसकी इमेजेस देखना, आप देखोगे कि वहां पर इतने शानदार टेम्पल बना रखे हैं ना, मतलब आप देखते रह जाओगे, ठीक है। एंड स्कल्पचर जो थे वो ब्रॉन्ज के होते थे इस टाइम पर, ठीक है। तो चलो इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। तो chola empire में दो बड़े टेम्पल बनवाए गए, दो बिग टेम्पल, एक तो थंजावुर एंड एक गंगाई कोंडा चोलापुरम। किसने बनवाए थे? राजा राज ने। अच्छा ये राजा राजा नहीं है बल्कि ये राजा राज कहलाए जाएंगे, शायद मैंने ऊपर इनको राजा राजा बोल दिया, सो माफ करिएगा उसके लिए। इनका नाम है राजा राज। तो राजा राज एंड इनके बेटे राजेंद्र ने, दोनों ने बड़े-बड़े टेम्पल बनवाए। तो राजा राज ने थंजावुर टेम्पल बनवाया एंड थंजावुर टाउन किसने बनवाया था? विजालया ने। ध्यान रखना इन चीजों को। एंड राजेंद्र ने कौन सा टेम्पल बनवाया? गंगाई कोंडा चोलापुरम। अब ये टेम्पल इन्होंने क्यों बनवाया था? तो आप इसके लिए ये देखो, यहां हमने ऊपर क्या पढ़ा कि जो राजेंद्र वन थे इन्होंने गंगा वैली पर रेड किया था एंड यहां का पार्ट इन्होंने जीत लिया था। तो गंगा से ही क्या हुआ? गंगाए। तो इसी की याद में कि राजेंद्र वन ने ये वाला पार्ट जीत लिया है गंगा वैली वाला, तो इसी की याद में इन्होंने ये टेम्पल बनवाया गंगाई कोंडा चोलापुरम, ठीक है। तो हमें chola empire में इस तरीके के कुछ आर्किटेक्चरल एंड स्कल्प्टर मार्वल्स देखने को मिलते हैं, जिस तरीके से हमने थंजावुर एंड गंगाई कोंडा चोलापुरम के बारे में पढ़ा, ठीक है। Now Chola temple often became the nuclei of the settlement. Nuclei मतलब सेंटर, तो चोला टेम्पल जो थे वो सेटलमेंट के सेंटर में थे। जैसे कि क्या हुआ कि यहां अगर टेम्पल बनवाया है तो इसके आसपास चारों तरफ सेटलमेंट हो गया था लोगों का, लोग आसपास इसके चारों तरफ रहने लगे थे, ठीक है। एंड टेम्पल कहाँ था? बिल्कुल न्यूक्लियाई में, बिल्कुल सेंटर में।
एंड इसके चारों तरफ लोगों का सेटलमेंट बढ़ता जा रहा था। इसके अलावा लोग यहाँ जब रहने लगेंगे टेम्पल के आसपास तो क्राफ्ट का प्रोडक्शन भी बढ़ेगा, है ना, हाथों की कलाकारियां बढ़ेगी लोगों की, जो हाथ से शिल्पकारी करते हैं, स्कल्पटिंग का काम करते हैं, हैंडीक्राफ्ट का काम करते हैं, वो सारा काम भी अब बढ़ेगा। इसके अलावा temple were also endowed with land by rulers as well as by others. तो टेम्पल्स के लिए लैंड कौन देता था? राजा, एंड राजा के अलावा कुछ और लोग भी थे जो टेम्पल्स के लिए लैंड को डोनेट करते थे। अब ये जो लैंड थी इसका जितना भी प्रोडक्शन निकलता था, मतलब जितना भी प्रोड्यूस निकलता था या जितना रेवेन्यू कह सकते हो आप, उस रेवेन्यू को, अ, जो है, अ, उस रेवेन्यू से टेम्पल के एडमिनिस्ट्रेशन को मेंटेन किया जाता था, ठीक है, उस रेवेन्यू से टेम्पल के एडमिनिस्ट्रेशन को मेंटेन किया जाता था। सो, अब एक बार ऊपर आई थिंक हमारा कुछ पार्ट भी रह गया है, ये वाला पार्ट, अब इसको देखते हैं, फिर बाद में आगे हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखो जैसे कि ये टेम्पल है गंगाई कोंडा चोलापुरम, ठीक है, गंगाई कोंडा चोलापुरम। तो देखो किस तरीके से बनता था। अच्छा आप लोगों को मैं एक चीज यहाँ बता दूं, आपको यहाँ पर ये कितनी शिखर दिख रही है, सिर्फ एक शिखर दिख रही है ना, सिर्फ एक शिखर है ना, जिसे हम पीक भी कहते हैं, शिखर को हम पीक भी कहते हैं। ध्यान रखना कि अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए, हालांकि जो मैं ये क्वेश्चन बता रही हूँ ये आईएएस के एग्जाम में आता है, तो आप लोग, अ, जो है कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हो जो देखते हो वीडियोस को, तो उनके लिए मैं बता दूं कि आप लोगों को यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि अगर हम नॉर्दर्न इंडिया की एंड सदर्न इंडिया की बात करें तो नॉर्थ इंडिया में जो टेम्पल थे उनमें नागर स्टाइल को फॉलो किया जाता था, ठीक है। एंड अगर सदर्न इंडिया की बात करें तो इसमें ड्रेविडियन या जिसे हिंदी में द्रविड़ भी कहते हैं, है ना, इस इस स्टाइल को फॉलो किया जाता था। तो इसका एक बार आप डिफरेंस जरूर पढ़ लेना, ठीक है। और लेकिन छोटा सा मैं डिफरेंस है कि ये शिखर का जरूर बता देती हूँ। जैसे कि अगर नागर स्टाइल की बात करें तो नागर स्टाइल में क्या होता था नॉर्दर्न इंडिया में, अ, नागर स्टाइल में क्या होता था कि जो शिखर होते थे वो मल्टीपल होते थे, वेयर एज अगर हम ड्रेविडियन स्टाइल की बात करें तो ड्रेविडियन स्टाइल में सिर्फ एक सिंगल शिखर होता था। उसी तरीके से नागर स्टाइल में मल्टीपल टावर बना दिए जाते थे, लेकिन ड्रेविडियन स्टाइल में सिर्फ आपको एक ही टावर, सिंगल टावर देखने को मिलेगी। एंड हाँ, नागर स्टाइल में जो टेम-, अ, जो भगवान की मूर्ति थी उसको गर्भगृह में रखा जाता था, बिल्कुल इनसाइड, ठीक है, deities are kept inside, whereas Dravidian style में डेटीज आर केप्ट आउटसाइड। ये भी ध्यान रखना थोड़ा सा, ओके।
Notice the way in which the roof tapers. Also look at the elaborate stone sculpture used to decorate the outer wall. तो यहाँ पर देख लो भाई इनकी किस तरीके की शिल्पकारी थी, ये देख लेना आप, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने यहाँ से बता दिया। लैंड का जितना भी रेवेन्यू कलेक्ट होता था उस रेवेन्यू से होता ये था कि टेम्पल का एडमिनिस्ट्रेशन रन किया जाता था। दैट मीन्स टेम्पल्स में रहने वाले वो स्पेशलिस्ट जो टेम्पल में सेवा करते हैं, जैसे कि priest, garland maker. Garland maker का मतलब है जो हार वगैरह बनाते हैं ना भगवान पर चढ़ाने के लिए, फूल माला बनती है तो उसको हम गार्लैंड कहते हैं। जो बनाते हैं उन फूल मालाओं को उनको हम गार्लैंड मेकर्स कहते हैं। इसके अलावा कुक हो गए, स्वीपर हो गए, म्यूजिशियन हो गए, डांसर हो गए, इन पर ना इस रेवेन्यू को खर्च किया जाता था, ठीक है। इसके अलावा ये जो chola empire में टेम्पल्स थे, ये टेम्पल सिर्फ पूजा के लिए ही नहीं बल्कि ये हब थे economic, social and cultural life के, ठीक है। क्योंकि क्या था ना कि जो टेम्पल्स थे वो न्यूक्लियाई पर थे एंड उसके चारों तरफ लोगों का सेटलमेंट था। तो लोगों का सेटलमेंट मंदिर के आसपास होने की वजह से ये एक तरीके का economic, social and cultural hub था। यहाँ पर हमें you know cultural diversity, social diversity and economic तरीके से भी हमें अलग-अलग you know economic classes देखने को मिली। Among the craft associated with temple, the making of bronze images was most distinctive. देखो इस टाइम पर टेम्पल से रिलेटेड जितना भी क्राफ्ट में काम किया जाता था उनमें से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट था एंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एंड सबसे ज्यादा अलग जो था वो था ब्रॉन्ज इमेज। तो ऐसी इमेजेस इस टाइम पर बनाई गई जो ब्रॉन्ज की बनाई जाती थी। किसकी बनाई जाती थी? ब्रॉन्ज की बनाई जाती थी। And Chola bronzes images are considered among the most finest in the world. तो उस टाइम पर की अगर, उस टाइम की अगर हम बात करें तो chola empire में जो ब्रॉन्ज इमेज बनती थी वो वर्ल्ड की सबसे फाइनेस्ट इमेजेस बनती थी, ठीक है। While most images were of deities and some of images were of devotees as well. तो ये जो ब्रॉन्ज इमेज बनती थी या तो किसी डेटी की बनती थी या फिर इसके अलावा डिवोटीज की भी बनती थी। तो देखो इस तरीके की जो है ब्रॉन्ज इमेज बना करती थी, ठीक है। चलिए अब एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन के बारे में बात करते हैं। Many of the achievement of the Chola were made possible through new development in agriculture. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि अगर chola empire में हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखें तो हमें उसमें एक चीज ये देखने को मिलती है कि इस टाइम पर एग्रीकल्चर में, इरिगेशन में नई-नई टेक्निक का यूज किया जाने लगा था। chola empire में एग्रीकल्चर में हमें नए तरीके के डेवलपमेंट देखने को मिले थे।
Look at the map number 2 again. Notice that the river Kaveri branches off into several small channels before emptying into Bay of Bengal. देखो जो कावेरी नदी है ना, ये बे ऑफ बंगाल में जाकर गिरती है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक बार मैप में दिखा देती हूँ। तो ये है कावेरी नदी, ठीक है। तो यहाँ पर है बे ऑफ बंगाल। तो कावेरी नदी जो है कहाँ पर जाकर एम्प्टी होती है? बे ऑफ बंगाल में। लेकिन बे ऑफ बंगाल में गिरने से पहले कावेरी नदी स्मॉल स्मॉल चैनल्स में बट जाती है, ठीक है। तो स्मॉल स्मॉल चैनल्स को हम, अ, जो है छोटी-छोटी शाखाएं भी बोल सकते हैं। तो कावेरी नदी बे ऑफ बंगाल में जाने से पहले ये इसके ना छोटी-छोटी शाखाओं में बढ़ जाती है, स्मॉल स्मॉल चैनल्स में, ठीक है। क्योंकि पानी है, देखो पानी ओवरफ्लो करेगा, जहां उसे जगह मिलेगी वो तो वहीं चल देता है, राइट। तो कावेरी नदी जो है बे ऑफ बंगाल में गिरने से पहले उसकी ऐसे स्मॉल स्मॉल शाखाएं ऐसे बढ़ जाती हैं and in small small channels में पानी जो है वो फ्रीक्वेंटली ओवरफ्लो होता रहता है। अब पानी ओवरफ्लो होता रहता है तो नदी के किनारे की जो सोइल होती है ना वो फर्टाइल हो जाती है। एंड इन चैनल से जब पानी ओवरफ्लो होता है तो यहाँ पर इरिगेशन के लिए अच्छी खासी मात्रा में पानी उपलब्ध हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर जब ये जो पानी है स्मॉल स्मॉल चैनल्स है, यहाँ से पानी जब ओवरफ्लो होगा तो होता यह है कि एग्रीकल्चर के लिए अच्छा खासा पानी मिल जाता है इन चैनल से। एंड राइस एक इस तरीके की फसल है जिसमें ना हमें अच्छा खासा पानी चाहिए होता है, तो यहाँ पर राइस का कल्टीवेशन करना आसान हो जाता है। Although agriculture had developed earlier in other part of the Tamil Nadu, तो तमिलनाडु के अदर पार्ट में ऑलरेडी एग्रीकल्चर स्टैब्लिश हो चुका था। ऐसा नहीं था कि तमिलनाडु के एरिया में एग्रीकल्चर था ही नहीं और बस chola empire आने के बाद ही यहाँ एग्रीकल्चर शुरू हुआ, नहीं। अगर हम तमिलनाडु में अदर पार्ट्स की बात करें तो अलग-अलग पार्ट्स में ऑलरेडी पहले से एग्रीकल्चर होता आ रहा था, लेकिन ये एग्रीकल्चर लार्ज स्केल पर तब हुआ जब फिफ्थ एंड सिक्स्थ सेंचुरी का टाइम पीरियड आया। एंड फॉरेस्ट को क्लियर किया गया कुछ एरियाज में। फॉरेस्ट को इसलिए क्लियर किया गया ताकि वहां पर एग्रीकल्चर किया जा सके। अगर याद हो तो हमने फर्स्ट चैप्टर में इसके बारे में पढ़ा था कि फॉरेस्ट को इसीलिए क्लियर किया जाता था ताकि वहां पर उस जमीन को लेवल अप करके उसको समतल बनाकर वहां पर एग्रीकल्चर किया जा सके, ठीक है। In the delta region embankments had to be built to prevent flooding and canals had to be constructed. अब देखो यहाँ पर chola empire में क्या हुआ, इन्होंने इरिगेशन के लिए क्या टेक्निक निकाली। इन्होंने ना ये जो स्मॉल स्मॉल कैनल्स थे, ठीक है, जहां से ये जो स्मॉल कैनल्स थे जहां से पानी ओवरफ्लो हो जाता था, इस ओवरफ्लो को रोकने के लिए या फ्लडिंग को रोकने के लिए इन्होंने पानी के चारों तरफ एम्बैंकमेंट बना दिए, ठीक है, मतलब एक बाउंड्री बना दी ताकि पानी ओवरफ्लो होकर नीचे ना जाए।
एंड इन्होंने कैनल्स तैयार कर दिए। अब कैनल्स इन्होंने इसलिए तैयार किए ताकि पानी को अच्छे से चैनलाइज किया जा सके। तो कैनल से पानी जाता था कहां पर? फील्ड में, खेतों में। ठीक है, आई बात समझ में? इन्होंने क्या करा कि कैनल्स बना दिए, कैनल्स को इस तरीके से बनाया, मतलब वहां पर एम्बैंकमेंट लगा दिए ताकि पानी वहां से अच्छे से ऐसे जा सके, अच्छे से कैरी हो सके फील्ड में, खेतों में। In many areas two crops were grown in a year. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि chola empire में हम ये देखते हैं कि एक साल में मल्टीपल क्रॉपिंग की गई, दो क्रॉप्स जो है उगाई जाती थी। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज है ये, आप ध्यान रखेंगे। ओके, एग्जामिनर जो है ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछने में बहुत इंटरेस्टेड रहता है। ठीक है, अब यहाँ पर जो दिया हुआ है इस डायग्राम में, इसके बारे में थोड़ा सा हम जानते हैं। ये एक बार थोड़ी सी पिक्चर देख लो आप, ठीक है, इसके बारे में देखते हैं। नाइन्थ सेंचुरी में तमिलनाडु में एक स्लूस गेट बनाया गया। स्लूस गेट का मतलब होता है जल द्वार। ये स्लूस गेट इसलिए बनाया गया ताकि पानी के आउटफ्लो को रेगुलेट किया जा सके एंड पानी प्रॉपरली चैनल्स के थ्रू खेतों में जा सके एंड खेतों में सिंचाई हो सके। ये जो स्लूस गेट है ये वुड और मेटल, अ, बैरियर था एक तरीके का, एंड इससे वाटर लेवल को एंड वाटर के फ्लो रेट को कंट्रोल किया जाता था। ठीक है, in many cases it was necessary to water crops artificially. बहुत सारी जगहों पर पानी जो है नेचुरली फ्लो नहीं होता था, तो उसके लिए chola empire में क्या किया गया कि नई टेक्निक खोज निकाली ताकि पानी को आर्टिफिशियली पहुंचाया जा सके एंड इरिगेशन के मेथड ढूंढ निकाले। तो इसके लिए पहले तो ये किया गया कि कई जगह पर कुएं डग कराए गए, ठीक है, कुएं खुदवाए गए एंड किन्हीं किन्हीं प्लेसेस पर टैंक्स बनवाए गए, टैंक्स को कंस्ट्रक्ट कराया गया। टैंक्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता था रेन वाटर को हार्वेस्ट करने के लिए। यहां पर एक चीज मैं इंपॉर्टेंट आपको बता दूं, अगर हम साउथ इंडिया की बात करें तो साउथ इंडिया में रेन वाटर को हार्वेस्ट करने की जो परंपरा है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। ठीक है, आप ये चीज नॉर्थ इंडिया में नहीं देखोगे, लेकिन साउथ इंडिया में आपको ये उस टाइम पर देखने को मिलेगी कि रेन वाटर को हार्वेस्ट किया जाता था, कलेक्ट किया जाता था किसमें, टैंक में। इसको ना टंका भी कहा जाता था बहुत सारी जगह पर। क्या कहा जाता था? टंका। ठीक है, तो ये कई बार ना क्वेश्चन आया हुआ है कि टंका क्या होता है। तो टंका होता है कि जिसमें ना, अ, जो बारिश का पानी है उस पानी को कलेक्ट करना टंके में, ठीक है, उस टंके में कलेक्ट किया जाता था पानी को एंड फिर उससे पानी विड्रॉ कर लिया जाता था।
Remember that irrigation works require planning. एक चीज ध्यान रखना कि जब भी आप सिंचाई को लेकर कुछ काम कर रहे हैं तो उसके लिए आपको प्रॉपर प्लानिंग की जरूरत है, जैसे कि लेबर को ऑर्गेनाइज करना, रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करना एंड सारे के सारे काम को मेंटेन करना। इसके अलावा deciding on how water to be shared, ये भी देखना कि भाई पानी कैसे पहुंचाया जाएगा एंड ये भी देखना कि कैनल से पानी ओवरफ्लो ना हो। बहुत तरीके के काम होते हैं जो इरिगेशन में चाहिए होते हैं। Most of the new rulers as well as people living in villages took an active interest in these activities. तो ये जो टेक्निक थी ना, ये टेक्निक नए नए रूलर्स ने एंड गांव में रहने वाले जो लोग थे उन्होंने भी इन टेक्निक को अपनाया, इन एक्टिविटीज में प्रॉपर पार्टिसिपेट लिया, जैसे कि उन्होंने भी टैंक वगैरह बनवाए एंड इसके अलावा कुएं वगैरह खुदवाए, इसके अलावा इरिगेशन के जो यहाँ पर मेथड देखे उन मेथड्स को अपनाया ताकि, अ, जहां पानी नहीं पहुंच रहा एग्रीकल्चर में वहां पर पानी पहुंचाया जा सके आर्टिफिशियली एंड इरिगेशन ढंग से हो सके। क्योंकि देखो इरिगेशन अच्छे से होगा तो कल्टीवेशन अच्छे से होगा, कल्टीवेशन अच्छे से होगा तो प्रोडक्शन अच्छा होगा, प्रोडक्शन अच्छा होगा तो भैया रेवेन्यू आएगा, रेवेन्यू अच्छा आएगा तो टैक्स भी आएगा, पैसा भी आएगा। एंड जहां पर टैक्स रेवेन्यू मनी सब अच्छे से कलेक्ट किया जाएगा तो वो जगह फ्लरिश भी होगी, सिंपल है ना। चलिए अब जो ये आगे वाला टॉपिक है the administration of the empire, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके अलावा कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम Instagram की आईडी आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है। इसके अलावा इन दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड जो वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज लाइक एंड कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। I wish you all the best, keep learning. Thank you so much for watching this video.